सर्दियाँ अपने पूरे ज़ोरों पर स्टार्ट हो गई हैं और जैसे आपको पता है कि प्लांट थोड़ी केयर मांगते हैं हमारी हर मौसम में। जब एक्सट्रीम ठंड या एक्सट्रीम गर्मी होती है तो प्लांट्स की ज़्यादा केयर करनी पड़ती है और जो कि मैं अभी प्लांट्स की ज़्यादा केयर नहीं कर पा रही हूँ। जैसे कि मैंने बताया कि हमने नए घर में शिफ्ट किया है तो प्लांट के ऊपर ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रही हूँ। ज़्यादा खाद पानी की इस टाइम आवश्यकता नहीं है प्लांट को, धूप की प्रॉपर आवश्यकता है। अगर आप धूप प्रोवाइड करवाएँगे तो प्लांट्स बहुत अच्छे से सर्वाइव करेंगे। और अगर आप प्लांट्स के साथ कोई भी नया एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं, जैसे कि रिपोर्ट वगैरह करना चाहते हैं, खाद देना चाहते हैं, तो वो इस समय पर नहीं दिए, क्योंकि अगर खाद देंगे तो वो प्लांट की मिट्टी में ही पड़ी रहेगी, उसे एक्सेप्ट नहीं करेगा प्लांट, क्योंकि इस टाइम केवल सर्वाइव ही कर पा रहे हैं पौधे। और ज़्यादा खाद खाद की आवश्यकता नहीं है। खाद आप इस फरवरी मंथ में दें, जब फरवरी मिड में मौसम चेंज होने लग जाए तब आप खाद दें और ज़्यादा कटाई छटाई ना करें प्लांट्स की, लेकिन अच्छी प्रॉपर धूप प्रोवाइड कराएँगे तो प्लांट्स अच्छे से हरे भरे बने रहेंगे। और पानी की मात्रा थोड़ी कम कर दें कि ज़्यादा पानी, जैसे गर्मियों में हम, हमें भी ज़्यादा प्यास लगती है, गर्मी में हम ज़्यादा पानी भर भर के पीते हैं और सर्दियों में हमारी रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, वही हमारे प्लांट्स के साथ भी है। और प्लांट को भी सर्दियों में कम पानी की नीड होती है और खाद वगैरह तो बिल्कुल भी ना दे इस टाइम पे। और देखिए ये मेरा मनी प्लांट ठंड की वजह से ऐसा हो रहा है, कुछ नहीं होता, ये सब चीज़ें तो होती रहती हैं जब भी सीज़न चेंज होता है। तो डोरमेंसी सीज़न में इस टाइम प्लांट चले जाते हैं, ज़्यादा उन्हें धूप की आवश्यकता नहीं होती है और सॉरी ज़्यादा धूप की तो आवश्यकता होती है, खाद पानी की आवश्यकता ज़्यादा नहीं होती है। तो इस टाइम देखिए ठंड की वजह से ऐसे हो रहे हैं, तुलसा जी भी ठंड की वजह से हो रही है और मैंने इसे कवर नहीं किया है क्योंकि मेरे यहाँ पर प्रॉपर धूप आती है तो धूप में ही अच्छे से रहे। अगर आपके यहाँ प्रॉपर धूप नहीं आती है तो तुलसा जी को थोड़ा सा कवर कर दें ताकि उन्हें ठंड ना लगे। और ये देखिए मेरे मेरे प्लांट्स, बहुत सारे प्लांट्स ऐसे हो रहे हैं जो रिपोर्ट करने वाले हैं, बट मैं वेट कर रही हूँ मौसम चेंज का। मौसम चेंज होता है तो फिर मैं इन्हें रिपोर्ट करूँगी और फिर आपके साथ अपने गार्डन का नया लुक शेयर करूँगी, अपने गार्डन को नया लुक दूँगी, क्योंकि अभी तो ऐसे ही मैंने रखे हुए हैं प्लांट्स, लेकिन धीरे धीरे अभी था सारी व्यवस्थाएँ होंगी और इनको नया घर मिला है तो धीरे धीरे ये एडजस्ट हो रहे हैं अपने नए एनवायरनमेंट में। जब हम भी अपने नए घर में जाते हैं तो एकदम से सारी चीज़ें हमारे अकॉर्डिंग नहीं हो पाती हैं, हमें एडजस्ट होने में टाइम लगता है। इसी तरह से जब प्लांट्स को इनको भी नया घर मिला है तो इन्हें एडजस्ट होने में थोड़ा टाइम लग रहा है और ऊपर से ठंड की मार, तो ठंड की वजह से भी, और दूसरा मैं इनकी केयर भी नहीं कर पा रही हूँ ज़्यादा। तो बस अब थोड़े दिन और और धीरे धीरे इनको देखिए, फिर भी मैं आपको दिखा रही हूँ काफ़ी अच्छे से प्लांट्स मेरे खिल रहे हैं क्योंकि यहाँ पे इनके अच्छे से धूप मिल पा रही है ऊपर और मैंने इस तरह से इन्हें रखा हुआ है। काफ़ी सारे प्लांट्स हैं और बहुत सारे प्लांट्स नीचे भी रखे हुए हैं। तो इस तरह से मैं अब इनको धीरे धीरे से जब मौसम चेंज होगा तो फिर मैं आपके साथ शेयर भी करती रहूँगी किस तरह से मैंने रिपोर्ट कर रही हूँ और इन्हें अपने गार्डन को नया लुक दूँगी, नया रंग दूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अच्छी सी इन्फॉर्मेशन के साथ। Till then bye, thank you. अपना अपने प्लांट्स का ख्याल रखिए।